माँ, इस शब्द से हर किसी का एक भावनात्मक संबंध जुड़ा हुआ है। माँ को इस दुनिया में भगवान का दर्जा दिया जाता है और दिया भी क्यों ना जाए, क्योंकि वो माँ ही तो होती है जो हमें इस दुनिया में लेकर आती है और इस दौरान उन्हें काफी कष्ट और पीड़ा से भी गुजरना होता है। एक शोध के मुताबिक बच्चे को जन्म देते समय माँ को लगभग 200 हड्डियां टूटने जितना दर्द होता है और हड्डियां टूटने की पीड़ा कितनी भयानक होती है शायद आप अंदाजा लगा सकते हैं। और ऐसी ही कुछ कहानी जानवरों की दुनिया की भी है, क्योंकि माँ तो माँ होती है, फिर वो चाहे जानवरों की हो या इंसानों की, क्या फर्क पड़ता है। जानवर जब भी अपने बच्चों को जन्म देते हैं तो उन्हें भी काफी ज्यादा दर्द और पीड़ा से गुजरना होता है। और आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही जानवरों के बारे में बताने वाले हैं जो काफी पीड़ा और दर्द से गुजर कर अपने बच्चों को जन्म देते हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। Number one, Surinam toad. दोस्तों, हमारी दुनिया में एक से बढ़कर एक ऐसे जानवर हैं जिनके बारे में जानने के बाद कोई भी हैरान हो जाए। अब इस मेढक से मिल लीजिए। अजीब सा दिखने वाला ये मेढक Bolivia, Brazil, Colombia, Guyana, Peru, Trinidad, Venezuela और सूरीनाम में पाया जाता है। इस मेढक का नाम Surinam toad है। आपको बता दें कि मादा Surinam toad अपने बच्चे को एक बेहद ही जुदा अंदाज में जन्म देती है, जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दरअसल इस मेढक की पीठ पर कई सारे गड्ढे होते हैं जिससे वो अपने बच्चों को जन्म देती है। ये मेढक एक बार में दस से बारह मेढक पैदा करती है। इस मेढक में खास बात यह है कि इसकी पीठ पर ही इसके अंडे निकलते हैं। साथ ही इसकी पीठ के नीचे एक लेयर होती है और इसी लेयर में ये अंडे परिपक्व होते रहते हैं। जब ये अंडे परिपक्व होकर लगभग दो सेंटीमीटर के हो जाते हैं तब एक एक करके पीठ पर मौजूद इन गड्ढों से बाहर आना शुरू कर देते हैं। जब ये बच्चे गड्ढों से बाहर निकलते हैं तो उस दौरान मादा Surinam toad को काफी ज्यादा दर्द का भी सामना करना पड़ता है, क्योंकि परिपक्व होने के बाद बेबी Surinam toad जब बाहर निकलते हैं तो ये मादा Surinam toad के शरीर पर मौजूद ऊपरी झिल्ली को तोड़कर बाहर निकलते हैं और जब ये झिल्ली टूटती है तो मादा Surinam toad को काफी असहनीय दर्द और पीड़ा होती है। लेकिन फिर भी अपने बच्चों को इस दुनिया में लाने के लिए मादा Surinam toad को इस दर्द को सहन करना पड़ता है। Number two, octopus. हमारी इस लिस्ट में अगला नंबर है मादा octopus का। मादा octopus जिस तरह से अपने बच्चों को जन्म देती है, अगर वो कहानी आपने सुन ली तो यकीन मानिए आपकी आंखों से भी आंसू आ जाएंगे। दोस्तों, जब एक मादा octopus प्रेग्नेंट होती है तो ये अपने अंदर अंडों को लगभग चार से पांच महीने तक रखती है। इसके बाद सर्दियों के बीच पानी के सही तापमान के दौरान इन अंडों को जन्म देती है। अमूमन एक मादा octopus दस हजार से ज्यादा अंडे देती है, लेकिन एक रिसर्च के अनुसार octopus एक एक करके लगभग छप्पन हजार अंडे भी देती हैं और ऐसा करने में लगभग एक महीने का समय लगता है। अंडे देने के बाद ये एक एक करके पानी में तैरते रहते हैं। इसके बाद octopus इन सबको एक साथ समूह में इकट्ठा करती है और फिर इन अंडों को ये एक डेन में रखती है। ये डेन एक तरह की गुफा होती है जो चट्टानों से घिरी रहती है। मादा octopus इन अंडों को एक साथ उस गुफा में रख देती है और इन अंडों की सुरक्षा के लिए इनके पास बैठ जाती है ताकि किसी भी शिकारी जीव की इन अंडों पर नजर न पड़े। मादा octopus का हर अंडा एक चमकदार सफेद आंसू की तरह होता है।
जो कि एक चावल के दाने के बराबर होता है। लगभग महीने भर तक मादा octopus इन अंडों की रखवाली करती है। महीने भर तक अंडों की रखवाली करने के दौरान ये अंडे परिपक्व हो जाते हैं और इनसे बेबी octopus बाहर आ जाते हैं। जब तक बेबी octopus बाहर नहीं आ जाते, तब तक मादा octopus इन अंडों के पास ही बैठी रहती है और इस दौरान ये किसी भी प्रकार का कोई खाना नहीं खाती। इतने लंबे समय तक कुछ ना खाने पीने के कारण मादा octopus काफी कमजोर हो जाती है। इसका रंग फीका पड़ जाता है और इसके सांस लेने की प्रक्रिया काफी धीमी पड़ जाती है। लंबे समय तक कुछ ना खाने पीने के कारण धीरे धीरे इस मादा octopus के शरीर के सभी अंग काम करना बंद कर देते हैं और कुछ समय बाद इसकी मौत हो जाती है। तो देखिए आपने माँ की ममता कि कैसे एक माँ अपने बच्चों के लिए अपने प्राणों का बलिदान देती है। तो इसीलिए तो कहा जाता है कि माँ की ममता का कर्ज कभी कोई नहीं उतार सकता। नंबर थ्री, elephant. दोस्तों, हाथी इस धरती पर पाए जाने वाले सबसे बड़े स्तनपायी जीवों में से एक है। ये बहुत ही ज्यादा बुद्धिमान होते हैं। हाथी शोक और खुशी दोनों ही मनाते हैं। जहां एक ओर हम इंसानों में माँ अपने बच्चे को नौ महीनों तक गर्भ में पालती है, तो वहीं एक मादा हाथी करीब दो साल तक अपने बच्चों को गर्भ में पालती है, जो दुनिया में किसी भी और जानवर के गर्भकाल के मुकाबले सबसे ज्यादा होता है। पैदा होने के कुछ ही दिनों बाद हाथियों का मस्तिष्क पूरी तरह से विकसित हो जाता है। इस उन्नत मस्तिष्क का उपयोग वे अपने समूह के सामाजिक स्वरूप को समझने में लगाते हैं। आपको बता दें कि हथनी शांत स्वभाव में ही बच्चे को जन्म देना पसंद करती है, इसलिए रात के समय में जब माहौल शांत होता है तभी ज्यादातर मादा हाथी बच्चे को जन्म देती हैं। जन्म देते वक्त सबसे पहले एमनियोटिक ब्लैडर बाहर आता है। इस एमनियोटिक ब्लैडर के बाहर आने के बाद करीब 120 से 150 किलो का बच्चा बाहर गिरता है। आपको बता दें कि हथनी का ये बच्चा आकार में काफी बड़ा होता है, इसलिए हथनी को इसे जन्म देते वक्त काफी कष्ट भी होता है। वैसे तो हथनी का बच्चा जन्म के कुछ घंटे बाद ही चलने फिरने लग जाता है, लेकिन जब तक ये पूरी तरह से परिपक्व नहीं हो जाता तब तक ये अपनी माँ के साथ ही रहता है और बाकी हाथियों का झुंड उस नन्हे हाथी का ख्याल रखता है। और कुछ समय बाद ये बड़ा हो जाता है तो अपना खाने पीने का प्रबंध खुद से करने लग जाता है। Number four, Swamp Wallaby. दोस्तों, प्रकृति ने हर चीज के लिए कुछ नियम तय किए हुए हैं। आमतौर पर इंसान हो या जानवर, हर किसी की प्रजनन क्षमता और बच्चों को पैदा करने का समय निश्चित होता है। लेकिन दुनिया में एक ऐसा अजीब जानवर भी है जो हर समय प्रेग्नेंट रहता है। ये बात सुनकर आप शायद चौंक भी गए होंगे, लेकिन ये बिल्कुल सही है। कंगारू जैसे दिखने वाले Swamp Wallaby के पेट में हर समय ही बच्चा रहता है। दरअसल फीमेल वैलेबी के दो अलग अलग यूट्रस और दो ओवरी होते हैं। इससे होता यह है कि प्रेगनेंसी का लास्ट समय आने तक दूसरे यूट्रस में दूसरा बच्चा तैयार होना शुरू हो जाता है। इस दौरान वैलेबी के पेट में दो अलग अलग यूट्रस में दो बच्चे पलते रहते हैं। इससे डिलीवरी के बाद भी एक भ्रूण शरीर में रहता है। ये प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। फीमेल वैलेबी हमेशा ही प्रेग्नेंट रहती है और यही इसके लिए सबसे बड़ी समस्या भी है। दरअसल कंगारू की तरह फीमेल वैलेबी भी अपने बच्चों को अपनी थैली में ही रखती है। जब ये बच्चा थैली में रहता है तो उसी दौरान ये वापस से प्रेग्नेंट हो जाती है। अब ऐसे में एक बच्चा इसकी थैली में होता है और दूसरा इसके पेट में। ऐसे में कभी-कभी ये दोनों बच्चों को लेकर चल नहीं पाती और अपने खुद के लिए व थैली में मौजूद बच्चे के लिए खाना नहीं ढूंढ पाती है। कुछ समय बाद जब थैली में मौजूद बच्चा बड़ा हो जाता है तो वो खुद के लिए खाने की व्यवस्था करने लगता है। लेकिन इतने लंबे समय तक कुछ ना खाने पीने के दौरान ये फीमेल वैलेबी काफी कमजोर हो जाती है और कभी-कभी तो ये इतनी कमजोर हो जाती है कि इसकी मौत भी हो जाती है। फीमेल octopus की तरह इस माँ की ममता की भी कोई बराबरी नहीं कर सकता।
Number five, Kiwi bird. दोस्तों, Kiwi bird का भी बच्चे पैदा करने का ढंग बाकी जानवरों से जरा हट के होता है। ये एकमात्र ऐसा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता, क्योंकि इसके पंख काफी छोटे छोटे होते हैं। ये अनोखी चिड़िया न्यूजीलैंड में पाई जाती है। न्यूजीलैंड में कीवी की कुल पांच प्रजातियां रहती हैं। कीवी का आकार एक छोटे कुत्ते के जितना होता है। इसके पंख फर जैसे नजर आते हैं, पर ये इतने छोटे होते हैं कि इनके सहारे ये उड़ भी नहीं पाते हैं। जब मादा Kiwi bird प्रेग्नेंट होती है तो अंडे देने के बाद इनके अंडों की देखरेख माता पिता दोनों मिलकर के करते हैं। वे एक एक करके पत्तियों के ढेर के नीचे कीड़े मकोड़े तथा खाना ढूंढने के लिए जाते हैं। कीवी के माँ बाप अपनी मां में ही रहते हैं तथा बारी बारी से अपने अंडे को सेते हैं। दोस्तों, आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि कीवी का अंडा किसी भी सामान्य मुर्गी के अंडे से करीब दस गुना बड़ा होता है और इस अंडे को शरीर से बाहर निकालने के लिए इस बेचारी मादा Kiwi bird को काफी ज्यादा ताकत लगानी पड़ती है। कीवी के चूजे का वजन करीब 400 ग्राम होता है, यानी कि ये अंडा माँ के वजन का करीब 20 प्रतिशत होता है। शरीर के आकार के हिसाब से दुनिया के किसी और पक्षी का अंडा इतना बड़ा नहीं होता। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अंडा देने के दौरान इस पक्षी को किस दर्द से गुजरना पड़ता होगा। जब ये पक्षी अंडा देने लायक होता है तब ये इतना बड़ा होता है कि माँ के शरीर में खाने के लिए भी जगह नहीं होती। कीवी का बच्चा अंडे में करीब 80 दिनों तक रहता है और उसके बाद में ये बाहर निकलता है। कीवी के बच्चे को अंडे से बाहर निकलने में करीब पाँच से छह दिन का समय लग जाता है। दोस्तों, इनके अंडे से बाहर आने की प्रक्रिया बहुत धीमी होती है, क्योंकि बाकी पक्षियों की तरह कीवी के बच्चों में अंडे तोड़ने वाले दांत मौजूद नहीं होते हैं। दोस्तों, ज्यादातर पक्षियों के चूजे जन्म के पश्चात अंधे तथा असहाय ही होते हैं, जबकि कीवी पक्षी का बच्चा पूरी तरह से विकसित होता है तथा वो खुद ही अपनी हिफाजत कर सकता है। लेकिन अंडे देने के दौरान बेचारी मादा कीवी को जिस दर्द से गुजरना पड़ता है, उस पीड़ा से वो खुद की हिफाजत नहीं कर पाती। पर माँ तो माँ होती है। इस असहनीय पीड़ा को सहन करके भी वो अपने बच्चों को इस दुनिया में लाती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ जानवर जो बाकी जानवरों की तुलना में कुछ अलग तरीके से अपने बच्चों को जन्म देते हैं। आपको इनमें से कौन से जानवर के जन्म देने की प्रक्रिया सबसे अलग और अनोखी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।